इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं इतना बता देना चाहता हूँ कि इतिहास इतिहास होता है जरूरी नहीं कि हम हमेशा इन्वेडर्स की बात करें कभी-कभी हमें अपनी भी बैटल्स की बात कर लें जाए जो जो हमारी राजाओं की बीच में जैसे की दिल्ली के प्रित्विराज सिंग चोहान और महुबा के युवराज ब्रह्मजीत के बीच हुआ 1189 का युद कहते हैं युवराज ब्रह्मजीत को प्रित्विराज सिंग चोहान की बेटी बेला से प्रेम हो गया था जिसकी वज़े से उन्होंने प्रित्विराज सिंग चोहान से उनका हाथ भी मांगा लेकिन प्रित्विराज सिंग चोहान ने उनके सामने रगती एक शर्थ या तो चंदेलों का आधा किंडम हमारे हवाले कर दो या फिर काशी के गड़वालों से हुई दोस्ती को या विसंधी को त्याग दो ये सारी बाते जब युवराज ब्रह्मजीत के कजंस आला उदल तक पहुंची तो उन्होंने कहा एक पग भूमी न दें चाहे प्राण चले चल जाएं और फिर बीच सभा में ही इस युद्ध का प्रारंब हो जाएं जिसके परिडाम स्वरू चंदेल युवराज ब्रह्मजीत रिद्वी राज को बंदी बनाकर उनकी बेटी से वहीं पर शादी कर लेते हैं